निवंद लेकन कम्प्यूटर पर निवंद हिंदे में बहुती आचान सब दुने स्निवंद को लिखना सेखेंगे यह युख बहुत अधिक तेज वो आधुनिक हो गया है आज पहले के मुकावले सभी काम बहुत तेजी से हो रहे हैं आज आप घर वेठे वेठे सभी काम कर सकते हैं इस आधुनिक युग के पिछे यदि सबसे बड़ा हाथ किसी का है तो वो है कम्प्यूटर आविस्क्ता की आविस्कार की जननी होती है इसी आविस्क्ता ने कम्प्यूटर को जन्म दिया कम्प्यूटर के महत्व को आज कौन नहीं समझ सकता है आज कम्प्यूटर के बिना इस दुनिया की कल्पना करना भी बहुत मुस्किल है आज कम्प्यूटर ने हमारे बहुत से काम आसान कर दिये हैं आज कम्प्यूटर की मदद से किसी भी काम को पहले के मुकाबले कम समय में वो कम महनत के किया जा सकता है कम्प्यूटर विज्ञान का एक महान आगिसकार है इसने विज्ञान की दुनिया को पूरी तरह से ही बदल कर रख दिया कम्प्यूटर एक इलोक्ट्रानिक उपकरन है कम्प्यूटर की खोज चाल्स बेविस दुआरा उनिस्विस ताफदी में की गई थी माना जाता है कि 1622 इस्वि में अबेकस ने एक यंत्र की खोज की थी जिसे कम्प्यूटर कहां जा सकता है कम्प्यूटर एक प्रकार का एक इलोक्ट्रोनिक उफकरन है इसमें आप अपने डाटा वो सुचनाओ को सुरख्चित रख सकते हैं ये किसी भी परकार की गणना को बहुत आसान से कर सकता है इसके द्वारा किसी भी काम को आसानी से कम समय में पूरा किया जा सकता है गरतमान समय में कंप्यूटर के विना जीवन की कलपना करना भी बहुत मुस्किल है आज लगब बढ़ते एक छेतर में इसका उप्योग किया जाता है यह बहुत उप्योगी उफकरन है इसका उप्योग निमलिखित छेतरों में किया जाता है आज सिक्षा के छेतर में कम्प्योटर का उप्योग लगातार बढ़ता ही जा रहा है आज बच्चों को कम्प्योटर के माइधम से बहुत सारी जानकारी उपलब्ध कराई जा सकती है आज कम्प्योटर के माइधम से बच्चों को प्रयोगिक तरीकों से पढ़ाया जा सकता है जिससे उनका विकास उहूत तेजी से हो सकता है कम्पनियों में वर्तमान समय में कम्पनियों का संपून कर्ज कम्प्योटर के माइधम से ही किया जा रहा है क्योंकि computer के माइदम से अधिक काम को कम समय में आसानी से किया जा सकता है तिया थमलाओ आज का टॉपिक वीडियों को कह से लगए प्लीज लाइक, सेट और सब्सक्राइब टाउट चैनल थेंक्स पूर वाचिंग